एक सनातनी को मिटाने के लिए पुरे देश की मीडिया पीछे लग गए थी पुरे देश के बानपंथी पीछे लग गए थे लेकिन कहते हैं जिसका रखवाला है राम उनकी फौब भी आमेरिका दो तीन दिन से खूब निवजों पर चला हमें और कोई चंता नहीं हुई बस लाखों सनातनियों के मन में जो ब्रह्म आ गया था बाला जी के प्रती उसकी भर हमें चंता होती रही दो दे बाकी हमें कोई चंता नहीं हुई लेकिन आज जब पूरे देज की निडिया यहां दरबार को एक्स पोज करने आई जब सन्यासी बाबा ने निडा की हमें तो पूरा ध्यान नहीं है हमें तो बाद में ध्यान आया है हमें फून पया ध्यान नहीं है लेकिन हम यह कहते हैं भाईया आज भी ईश्वर है और आज भी सनातन में दागत है न गुरू होते न गुरुदेव होते न लाज बचती गुरू कृपा है लाज बचे की सच बताव है सनातन को ना तो कोई मिटा सकता है न कोई चुका सकता है हमने अपनी जिन्दगी में हर पल परिक्षा जाए सत्त को बहुत बार कसोटी पर तोला जाता है आज हमारी आखें बार बार इसलिए भर नहीं कि माता जानकी जी की परिक्षा के लिए कितना परिसान नहीं किया होगा कि दन्यरे भारत इस भारत में सत्त को भी मार देने की आव सकता है पर बाहरे कलियों के राजा हनमान जी डंका ठोक कर मूतोर जबाद देते हैं और आज राएपुर में इतिहास लिग गया इतिहास में कभी किताब उठाई जाएगी तो ये एक बात कही जाएगी कि भारत के इतिहास में एक ऐसा दर्वान लगा था कि जब पूरे देश की मीडिया जहां बैठी थी और उनके मूपर तमाचा मार दिया था सच बताएं आज तो हम पूरी रात सोय नहीं पूरी रात नहीं सोय सुबह सारे तीन बज़े हमारी लड़ाई हो गई गुरुजी से पाहर के लोगों से नहीं सन्यासी बाबा से यह हमने घटना बताई भी नहीं किसी सारे तीन चार बज़े जब सब बच्चे चले गए सब नॉर्मल था लेकिन लड़ाई इस बात पर हो गई कि गुरुदेव जब हम सच हैं सारे पांच बज़े हमको सोते हुए जगाया बुरुजी ने सपने में और कहा हाथ भेर कर सिर पर तु रोया मत कर इतना ज्यादा टेंसन मत लिया कर जा तु जहां भी जाएगा जंडा गार कर आएगा जाएगा जाएगा तो बस पर हमारी टेंसन शूर्न हो गई हमें पता था कि आज पूरे भारत की मीडिया आएगी एक भी कमी हो जाएगी लाखों हमें अपना भै नहीं है कोई हमें मार ले गाली दे दे हमें अपने सनातन धर्म का पाएगे कोई संतों को बुरादा करें हम पाखंडी है लेकर हमारे बालाजी नहीं है हमारा सनातन पाखंडी नहीं है हमारे सनातन के संतों में तागत है है तागत तपस्या में तागत है और आज के बाद तो हमने प्रण लिया हम कभी किसी को अपने परिक्षा नहीं देखिए कितनी बार परिक्षा दें कितनी बार बागे सुर्धाम पर भी आदी हकीकत आदा पसाना आया उन्होंने भी खुब परिसान किया पर इच्छा लिए हमें कोई दिक्कत नहीं जो नॉर्मली है वह तो बोलते हैं हमेशा बोलते हम इश्वर नहीं है हमारे पास कोई चमतकार नहीं है हमारे उपर तो बाला जी की कृपा है लेकिन कृपा ऐसी है जो कह दिया जाता वो कट्टा नहीं है कितने बार सब्त को परिशान करोगे कितनी बार साज को कसोटी परकर शुक्त आखिर कब तक हमने किसी को बुलाया है हमने किसी से प्रमाण पत्र नहीं मागा हमने कभी किसी से रुपिया नहीं मागा ना हमारी कोई ऐसी मन की भावना है हमारी भावना सनातन है और आस्तों में दर्बार का पूरा हौस भी नहीं वो तो बाद में जब हमें बताया तो वो में याद आता है कल तक हमारे सब बच्चे परिशान थे सब बच्चों के मन में ये था कि गुरू जी अपने उपर दाग लग गया कि हम महराष्ट से आ गए हम चुनोतियों से तर गए हम विज्ञान के सामने फैल हो गए लेकर हमें अपने इष्ट पर भरोशा था हमारा इष्ट और कलियोग के राजाहनमाजी फैल नहीं होते है और आखिरकार राएपुर के तिहास में सब्त की जीत होई कोई सफाई नहीं है हमें कुछ ऐसा भी मन में फील नहीं है कि हमने बता दिया और आज हमारी जीत हो गए हमें बस ये फील है कि जो संत टीवी डिवेट पर हमारे लिए बोलते थे जो हिंदू शनातनी हमारे लिए बिना हमारे सामने पुरजोर समर्थन करते थे आज उनकी जीत हो गई जो हमारे लिए लड़ जाते थे आज उनकी जीत हो गई और विज्ञान के युग में हुई और किसी बंद कमरे में नहीं लगब कितने लाख लोग होंगे आज हैं चार लाख तो कम से कम होंगी बंद कमरे में नहीं चार लाख लोगों के साथ खेर छोड़ो जो बीत गया सुबीती ताही विसार दे अब आगे की बात यही है आज के बाद कोई कहेगा कि सनातन पाखन्ड है आज के बाद कोई कहेगा कि संत पाखन्डी है उमकी छटरी बार बीच लेकिन जान की नाथ सहाय कौन विगार काम भी राम सहाय कौन विगार सकता है खूब जी हो साथ मुझ में और चैलिंज देने बालों को भी हमारा कहना है आज के बाद तो अब आपको लोग ही लिए दूसरी बाद हम अंद्विश्वास के खिलाब और आपके सपोर्ट में हमें बहुत ज़्यादा सफाई नहीं देना है हमें अपना सनातन का काम करना है बस अब आज के बाद कोई कुछ भी बोले हम जियेंगे अपने सनातनियों के लिए हमें अपने सनातन का का क्वेंगे बाद की शोर्ट में अपना है झाल